वालमिकी जीकी लिखी हुई रामायन को संस्कृत का पहला महाकाव्य माना जाता है रामायन में सरफ भगवान राम के जीवन की कहानी ही नहीं बलकि ये जीवन के नजरिये को बदल देने वाले ज्ञान का भंडार है रामायन को हिंदू धर्म की मुख्य किताबों में से एक माना जाता है भगवान राम के जीवन की घटनाओं से हम कई तरह की सीख ले सकते हैं वालमिकी और तुलसी दास दोनों नहीं उनके जीवन की घटनाओं को आसान तरीके से दिखाया है आज हम अपने वीडियो में रामायन की ऐसी दस बातें आपके सामने ला रहे हैं जिनसे हमें जीवन की बड़ी सीख मिलती है लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें चलिए अपने आज के वीडियो को शुरू करते हैं दुख से बड़ा हमारा कोई दुश्मन नहीं है ये बात सच है कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन दुख है दुख अच्छे से अच्छे ग्यानी और शक्तिशाली इनसान को भी कमजोर बना देता है इसलिए हमें दुख को अपने मन और बुद्धी के ऊपर हावी नहीं होने देना चाहिए उत्सा में अपार शक्ति होती है अगर आपके अंदर किसी काम को लेकर उत्सा हो तो उत्साहित मन वाला आदमी बड़ी से बड़ी मुश्किल को आसानी से हरा सकता है दुख में डूबा और निर्बल इनसान कभी भी कोई महान काम नहीं कर सकता अगर इनसान अपने दुखों का तोड़ निकाल कर उनसे लड़ने की रा नहीं ढूरता तो ऐसा इनसान कभी भी कोई महान काम नहीं कर सकता दुख आने पर अपने जीवन का अंत कर देने में कोई भलाई नहीं है जिसका मतलब है कि अगर दुख हम पर हावी हो जाए तो कभी भी अपने जीवन को स्माप्त ना करें सुख और आनद का मार्ग जीवन से ही निकलता है, मृत्यू से नहीं इनसान का चेहरा ही उसके मन के भावों का दरपन होता है कोई भी अपने चेहरे से अपने मन के भाव को छुपा नहीं सकता क्रोध हमारा ऐसा शत्रू है जो दिखता मित्र की तरहा है ये वो तेजधार तलवार है जो हमारा सब कुछ नश्ट करने की ताकत रखता है जब इनसान का विनाश नजदीक आता है तो उसे हर किसी की अच्छी सला भी बुरी लगती है मूर्ख के साथ विनमर्ता, कप्टी के साथ प्रेम, कंजूस के साथ निती और क्रोधी आदमी के साथ शान्ती की बाते करने का कोई अर्थ नहीं है दूसरे के अधीन काम करने वाले को सपने में भी सुख प्राप्त नहीं होता इनसान को खुद के बल पर ही पुरुशार्थ करना चाहिए दूसरों को दुख देने से बड़ा कोई पाप नहीं है किसी के प्रति कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे वो दुखी हो अगर हम रमायन की इन बातों को ध्यान से जीवन में बिठा लें तो हमारा जीवन सुख में हो सकता है आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और कॉमेंट करें साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलेंगे जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जै श्री राम